फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। चलिए आज फिर से लेकर आ रहे हैं हम एसएससी जो कि आपका सीएचएल, सीएचएसएल और एमटीएस के एग्जाम आने वाला है, उसके लिए जो रोजगार विद अंकित की बुक आई है हमारी स्टैटिक जीके, तो इसका जो है कंप्लीट जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन की सीरीज हम शुरू करने जा रहे हैं जिसमें आपको 25 क्वेश्चन रोजाना आपको एक क्लास में मिलेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। तो ये बुक है, तो यहाँ हम देखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूछे गए हैं पिछले साल में। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कि आपका आ रहा है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इस तरीके से ये आया हुआ है। तो यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो पीडीएफ के लिए क्या है, आप जो है सिंपली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ से आपको, अ, चैनल का, का लिंक मिलेगा, वहाँ से ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे टेलीग्राम को, वहाँ से आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन स्टैटिक जीके का। तो इसमें आता है सबसे पहला क्वेश्चन, इसमें कहता है कि जो सप्तरथ, सप्तरथ मंदिर है कहाँ स्थित है। आपको बताना है जो सप्तरथ मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है डियर फ्रेंड्स। तो सप्तरथ मंदिर की जब बात करेंगे कहाँ पर स्थित है, तो आप बताएंगे कि जो सप्तरथ मंदिर है आपका वो कहाँ, महाबलीपुरम, महाबलीपुरम में ये स्थित है। कहाँ पर है? महाबलीपुरम में कौन सा मंदिर है? सप्तरथ मंदिर आपका पड़ता है। बात करेंगे सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन आपका जिसमें कहता है स्वामी नारायण मंदिर कहाँ पर है। तो आपसे पूछा है स्वामी नारायण मंदिर है जिसे अक्षरधाम के नाम से भी जाना जाता है, ये कहाँ पर स्थित है। तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करेंगे, क्या द्वारका में है या पुरी में है या मथुरा में या गांधीनगर में। तो डियर फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो होगा आपका होगा गांधीनगर में। गांधीनगर में कौन सा मंदिर है आप बताएंगे, स्वामी नारायण मंदिर जिसे अक्षरधाम के नाम से जानते हैं। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका three number. Three number question आपसे कहता है कि ब्लैक पैगोडा जिसे बोलते हैं ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है। ऐसा कौन सा मंदिर है जिसे ब्लैक पैगोडा के नाम से हम जानते हैं। ये ऑप्शन कोणार्क का सूर्य मंदिर होगा क्या, क्या मार्तंड का सूर्य मंदिर होगा या मोढेरा का सूर्य मंदिर होगा या होयसलेश्वर का मंदिर होगा। तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर की जब हम बात करेंगे तो राइट आंसर होगा थ्री नंबर का ए ऑप्शन राइट। कोणार्क के सूर्य मंदिर को हम क्या कहते हैं, ब्लैक पैगोडा के नाम से हम जानते हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका चार नंबर, चार नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है खजुराहो के मंदिर किस राज्य में है। जो खजुराहो के मंदिर है वो किस राज्य में है, क्या उत्तर प्रदेश में या मध्य प्रदेश में या छत्तीसगढ़ में या उड़ीसा में, डी ऑप्शन। तो राइट आंसर कौन सा फोर्थ नंबर का बी, यानी जो खजुराहो के मंदिर है वो कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में ये स्थित है। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर फाइव नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो फाइव नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर फाइव नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है कि किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन, मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह है। मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह आपको बताना है कौन से नगर में स्थित है। तो डियर फ्रेंड्स क्या जयपुर में है या बी ऑप्शन इलाहाबाद में या सी ऑप्शन जौनपुर में या अजमेर में है। तो बात करेंगे यहाँ पर इनका जो दरगाह है वो कहाँ पर है, फाइव नंबर का। तो डी ऑप्शन is right, यानी अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती का जो है आपका दरगाह है। तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा सही। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सिक्स नंबर। तो सिक्स नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है कि तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है। आपको बताना है जो तिरुपति मंदिर है आपका वो किस राज्य में स्थित है, क्या तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में है या महाराष्ट्र में है या कर्नाटक में। तो डियर फ्रेंड्स सिक्स नंबर का जो आपका आंसर होगा वो आपने लगा लिया होगा। तो मैं आप बताऊं आपको कौन से राज्य में है, तो ये आंध्र प्रदेश में आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन से में? आंध्र प्रदेश में आपका तिरुपति मंदिर स्थित है। बात करेंगे सेवन्थ नंबर क्वेश्चन जिसमें आपसे पूछा है दिलवाड़ा का मंदिर कहाँ स्थित है। आपको बताना है दिलवाड़ा का मंदिर स्थित है कहाँ पर है, तो क्या हम्पी में है या माउंट आबू में है या पुरी में है या द्वारका में है। तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर की जब हम बात करेंगे सेवन्थ नंबर की तो बी ऑप्शन is right हो जाएगा। नहीं तो पुरी होगा और नहीं तो द्वारका होगा और नहीं यहाँ पर हम्पी होगा। तो माउंट आबू में कौन सा मंदिर है? दिलवाड़ा का मंदिर। माउंट आबू कहाँ पर स्थित है? वो माउंट आबू में कौन सा मंदिर है? तो आप बताएंगे दिलवाड़ा मंदिर स्थित है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अब आता है eight number. Eight number question आपसे कहता है कि जो होसलेश्वर का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ है? होसलेश्वर का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? क्या तंजौर में है या मैसूर में है या मदुरै में है या आपका हेलुबुडु में है? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ एट नंबर की जब बात करेंगे तो हेलुबुडु में जो है होसलेश्वर का मंदिर पाया जाता है। तो चलिए बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका आता है नाइन्थ नंबर क्वेश्चन। तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में आपसे कहता है कि कोणार्क का जो है जिसमें हिंदू वास्तुकला के अद्भुत नमूनों वाला प्रसिद्ध सूर्य देवता का मंदिर है किस राज्य में? जो कोणार्क में आपका जिसमें हिंदू वास्तुकला के अद्भुत नमूनों का जो प्रसिद्ध सूर्य देवता का मंदिर है वो किस राज्य में स्थित है? तो डियर फ्रेंड्स हम बात करेंगे यहाँ पर नाइन्थ नंबर की, तो राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा में। कोणार्क का मंदिर कहाँ है? तो आप बताएंगे उड़ीसा में ये स्थित है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका टेंथ नंबर आता है जिसमें बात करते हैं हम यहाँ पर कोणार्क का काला पैगोड़ा किस देवता को समर्पित है। आपसे पूछा है जो काला पैगोड़ा है वो किस देवता को समर्पित है, तो आप बताएंगे टेंथ नंबर का जो आंसर होगा सूर्य को। किसको आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य से समर्पित है। बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है eleventh number. Eleventh number question आता है जिसमें आपसे कहता है कि हिंदुओं के चार तीर्थ धाम कहा जाता है, कौन से हैं? हिंदुओं के जो चार तीर्थ धाम है उनमें से कौन कौन से चार तीर्थ धाम है तो आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन सा होगा डियर फ्रेंड्स? तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें क्या आपको बद्रीनाथ आएगा, द्वारका आ जाएगा, पुरी आ जाएगा और रामेश्वरम आ जाएगा। तो राइट आंसर ये हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर आपका आता है twelfth number. Twelfth number question आता है जिसमें बात करते हैं हम यहाँ पर सुमेलित कीजिए, सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। पहली सूची में आपको पीठ दिए गए हैं और दूसरी सूची में आपको स्थान दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है यो तो यहाँ पर सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। तो एक सूची फर्स्ट आपको पीठ है और दूसरी सूची में स्थान दिए गए हैं। तो आपसे पूछा है कि जोशी मठ कहाँ है, जोशी मठ का संबंध किससे होगा? तो डिफरेंस यहाँ पर मिलाएंगे हम तो कौन से है, और आपका गोवर्धन पीठ का किससे होगा, शारदा का किससे होगा, श्रृंगेरी का किससे होगा। तो राइट आंसर हम इसमें देखेंगे तो राइट आंसर कौन सा होगा, तो राइट आंसर यहाँ पर देखेंगे आपको दिए गए हैं यहाँ पर चार ऑप्शन, यहाँ बताएंगे कौन सा कूट आपका सही हो जाएगा। तो राइट कूट की जो हम बात करेंगे यहाँ पर तो ट्वेल्थ नंबर का जो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन is right हो जाएगा, यानी ए का संबंध ए से होगा, बी का दो से और सी का थ्री का, यानी चारों जो है सीधे सीधे संबंध बनाए रखते हैं। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपका तेरह नंबर। तेरह नंबर में कहता है चूहों के मंदिर के नाम से जो है कौन सा जो है आपका मंदिर है। तो चूहों के नाम से कौन सा मंदिर है यहाँ जाना जाता है? चूहों के मंदिर नाम से कौन सा विख्यात मंदिर है? क्या करणी माता का मंदिर है या लिंगराज है या बृहदेश्वर है या राजरानी का मंदिर है? तो थर्टीन नंबर का आएगा करणी माता के मंदिर को ही हम सूर्य चूहों का मंदिर के नाम से भी जानते हैं। तो बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर आता है, जिसमें फोर्टीन नंबर में आपसे बात की गई है। तो फोर्टीन नंबर में आपसे बात की गई है कि शेख सलीम चिश्ती का दरगाह, तो सेम शेख सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ पे है? तो राइट आंसर की बात करेंगे हम चौदह नंबर, क्या अजमेर में है या फतेहपुर सीकरी में है, सी ऑप्शन आगरा में है या डी ऑप्शन बिहार शरीफ में है? तो राइट आंसर चौदह नंबर का होगा बी ऑप्शन, यानी कहाँ पर है? फतेहपुर सीकरी में सल-, शेख सलीम चिश्ती का दरगाह है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिफ्टीन नंबर आता है, जिसमें आपसे कहता है अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहाँ स्थित है? तो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा आपको बताना है कि अजमेर में है, दिल्ली में है या फतेहपुर सीकरी में है या आगरा में है। तो राइट आंसर की जब हम बात करेंगे यहाँ पर तो फिफ्टीन नंबर का जो आंसर होगा अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहाँ पे पड़ता है, आप बताएंगे अजमेर में ये पड़ता है। बात करेंगे सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन की, अपोलो सेकंड प्रथम कृत्रिम उपग्रह जो हमारा था जिससे मनुष्य चांद पर उतारा था, किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था, किस वर्ष में हमने इसे प्रक्षेपित किया गया था। तो बात करेंगे यहाँ पर जो है सिक्सटीन नंबर, सिक्सटीन नंबर की बात करेंगे तो सी ऑप्शन है, यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में हमने इसको प्रक्षेपित किया था। तो डियर फ्रेंड्स बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पर आपका आता है सेवनटीन नंबर, जिसमें भारत का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है श्री रंगानाथ स्वामी मंदिर। श्री रंगानाथ स्वामी मंदिर है जो हिंदू का सबसे बड़ा मंदिर है, ये कहाँ पर यह जो है यहाँ पर कहाँ स्थित है, क्या कटक में है या पुरी में है या खजुराहो में है या तिरुचिरापल्ली में है? तो बात करेंगे यहाँ सेवनटीन नंबर की, तो ये कहाँ पड़ेगा आपका जो श्री रंगानाथ मंदिर स्वामी मंदिर है तिरुचिरापल्ली में ये स्थित है, तिरुचिरापल्ली में ये स्थित है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है एटीन नंबर। एटीन नंबर में हम बात करेंगे यहाँ पर मार्तंड सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो मार्तंड सूर्य मंदिर है किस राज्य में स्थित है, आपसे ये पूछा है इस क्वेश्चन में कि गुजरात में है, उड़ीसा में है, जम्मू कश्मीर से है या तमिलनाडु से है। तो डियर फ्रेंड्स अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको टॉपिक वाइज स्टैटिक जीके की क्लास चाहिए इस बुक से तो मैं वो भी आपको टॉपिक वाइज करा दूंगा, लेकिन ये जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूरी किताब के हैं। तो चलिए यहाँ पर राइट आंसर की जब बात करेंगे एटीन नंबर की तो सी ऑप्शन is right हो जाएगा। मार्तंड का जो सूर्य मंदिर है कहाँ पर है?
वो आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइनटीन नंबर क्वेश्चन आता है, जिसमें बात करेंगे खजुराहो के मंदिर का संबंध किस धर्म से है। जो खजुराहो का मंदिर है उनका संबंध किस धर्म से है, क्या बौद्ध धर्म से है या जैन धर्म से है, तो आपको बताना है। तो कौन से यहाँ पर दो ऑप्शन और देख लेते हैं। यहाँ पर नीचे दो ऑप्शन की बात करेंगे तो दो ऑप्शन आपका जो है यहाँ आता है, आपका आता है यहाँ पर हिंदू धर्म से है या आपका हिंदू धर्म या जैन धर्म से है। तो राइट आंसर की बात करेंगे डी एफ उन्नीस नंबर की, तो आपका होता है हिंदू धर्म और जैन धर्म से आपका जो है रिलेटेड है। तो चलिए बात करेंगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आपका आता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आपसे कहता है डियर फ्रेंड्स यहाँ पर कि दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है। तो दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वो किस राज्य में स्थित है, तो क्या असम में है, उत्तर प्रदेश में या राजस्थान में या मध्य प्रदेश में। तो डियर फ्रेंड्स ट्वेंटी नंबर का जो आंसर होगा आपका वो राजस्थान में स्थित हो जाएगा। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ है आप बताएंगे, राजस्थान में ये स्थित है। डियर फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टैटिक जी के, हंड्रेड परसेंट जो तीनों एग्जाम में यहीं से स्टैटिक जी के आपकी फंस जाएगी। तो बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर की जो हम बात करेंगे, इक्कीस नंबर आप क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, तो कामाख्या मंदिर भारत के किस आधुनिक राज्य में स्थित है। तो जो कामाख्या का मंदिर है भारत के किस राज्य में जो है आधुनिक राज्य में या राज्य में स्थित है, तो आपको बताना है। क्या मेघालय में पड़ता है या मणिपुर में पड़ता है या बिहार में पड़ता है या असम में पड़ता है। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा आपका डी ऑप्शन is right. कहाँ पड़ेगा कामाख्या का मंदिर, असम में ये स्थित है। बात करेंगे ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की, तो ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन आपका आता है। तो ट्वेंटी टू नंबर की जब हम बात करेंगे यहाँ पर, तो ट्वेंटी टू नंबर जो क्वेश्चन है आपका उसमें पूछा गया है यहाँ पर, तो यहाँ पर ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ, पूछा गया है यहाँ इस तरीके से हम देखें कि द्वारकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है। तो आपको बताना है द्वारकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है, क्या भोपाल में है, झांसी में है या कानपुर में है या गुजरात में है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर बात करेंगे हम ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की, तो सी ऑप्शन is right हो जाएगा। कहाँ पड़ेगा आपका ये द्वारकाधीश, आप बताएंगे कि गुजरात में स्थित है। बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं हम, आपका आता है twenty three number. Twenty three number में आपसे कहता है भाई कि जो कौन सा मंदिर है माउंट आबू पर्वत स्थित जो है आबू पर्वत पर स्थित नहीं है। कौन सा इनमें से मंदिर है जो माउंट आबू पर्वत पर स्थित नहीं है? क्या विमल मंदिर नहीं है, तेजपाल मंदिर नहीं है, वास्तुपाल मंदिर नहीं है, विश्वनाथ मंदिर नहीं है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ राइट आंसर की जब बात करेंगे यहाँ पर, तो जो विश्वनाथ मंदिर है आपका वो यहाँ नहीं है। विश्वनाथ काशी जो विश्वनाथ का मंदिर है वो तो उड़ीसा में, तो यही राइट आंसर वो सॉरी यहाँ पर वाराणसी में पड़ता है, तो ये आंसर इसका सही हो जाएगा, ये माउंट आबू पर स्थित नहीं है। बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है अगला, अगला क्वेश्चन आता है आपका ट्वेंटी फोर, जिससे हम सेकंड क्लास क्वेश्चन बोलेंगे आज ही क्लास का। श्री वरदराजन मंदिर ऐसे कांचीपुरम का मंदिर देवता को किस देवता को समर्पित है? जिससे वरदराजन का मंदिर है या कांचीपुरम का जो मंदिर है वो किस देवता को जो है समर्पित है? क्या शिव को समर्पित है या विष्णु को समर्पित है या ब्रह्मा को समर्पित है या सूर्य को समर्पित है? तो बात करेंगे ट्वेंटी फोर नंबर की, तो जो मंदिर जो है आपका विष्णु को समर्पित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो बढ़ेंगे आज के लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं और यहाँ पर आप क्लास को बंद करेंगे। तो यहाँ पर भोजशाला मंदिर का अधिष्ठात्री जो है अधिशास्त्री देवी है, यानी जो भोजशाला मंदिर की अधिशास्त्री जो है अधिष्ठात्री जो देवी है वो कौन है? क्या भगवती दुर्गा है या भगवती पार्वती है या भगवती सरस्वती है या भगवती लक्ष्मी है? तो डियर फ्रेंड्स डी ऑप्शन का जो आपका जो है यहाँ पर 25 ऑप्शन का जो आंसर होगा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो भोजशाला मंदिर की जो अधिष्ठात्री है वो आपकी कौन है? भगवती सरस्वती। तो डियर फ्रेंड्स क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपको टॉपिक वाइज अगर इसी बुक का जो है स्टैटिक जीके चाहिए तो टॉपिक का नाम कमेंट कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसको जो है अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, अच्छे से बताऊँगा। तो बने रहिए हमारे चैनल पर। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।